Hello everyone, this side Monika Yadav, hope you all good. आज के इस वीडियो में मैं आपको 3.4 का टेंथ क्वेश्चन कराऊंगी। टेंथ क्वेश्चन पूरी एक्सरसाइज में एक ऐसा क्वेश्चन था जिसका सॉल्यूशन सोचने के लिए मुझे टाइम लगा, वरना मैं जब वीडियो बनाती हूँ तभी साथ के साथ सॉल्यूशन करती हूँ। ये एक ऐसा क्वेश्चन था जिसने मेरा टाइम लिया थोड़ा सा, मैं ये भी बोल सकती हूँ। अपने अपने सॉल्यूशंस के साथ साथ मैंने और भी नेट पे जितने भी पॉसिबल सॉल्यूशन थे ना वो सभी फाइंड आउट करने की कोशिश की। किसी का भी सॉल्यूशन इतना इजी नहीं होगा जिस जो मैं इस वीडियो में एक्सप्लेन करने वाली हूँ। सारे ही मुझे बकवास सॉल्यूशन लगे, मैं ये भी बोल सकती हूँ। तो मैंने ट्राई किया है कि मैं इस क्वेश्चन को इजी से इजी तरीके तरीके से एक्सप्लेन करूं। जो मैं तरीका बताने वाली हूँ ये कहीं भी गलत नहीं है। इस तरीके से आप करोगे तो आपके टीचर इसको गलत नहीं कर सकते। क्वेश्चन को सोल्व करना स्टार्ट करते हैं। यहाँ सबसे पहले हमें दे रखा है ए बी सी डी एक पैरेललोग्राम। तो सबसे पहले हम लोग एक पैरेललोग्राम ही ड्रॉ कर लेते हैं। लाइक मैंने ये पैरेललोग्राम ड्रॉ कर दिया, इसका नाम रखते हैं A B C D. Then question में बोलता है कि angle bisector of A bisect B C. जो angle bisector है ना ए का, वो बी सी को बाइसेक्ट करता है। बी सी लाइन आपको यहाँ नज़र आ रही है, बी सी का हाफ I think यहाँ होगा। तो यहाँ से इस पॉइंट को नाम मैं पी दे देती हूँ। ए से पी लाइन ड्रॉ करते हैं। A P line angle A को बाइसेक्ट करती है। It means जितने का ये एंगल है उतने का ही ये एंगल है। इनका नाम मैं रख लेती हूँ एंगल वन और इसका रख देती हूँ एंगल टू। ठीक है, यहाँ हमने लिखा कि angle one equals to angle two. ये ब्रैकेट में आप लोग गिवन भी लिख सकते हो, angle bisector भी लिख सकते हो, angle bisector of ए। देखो आपको पता है कि AD पैरेलल है BC के, क्योंकि ये पैरेललोग्राम है, तो हमारा ये जो है ना ए पी ट्रांसवर्सल लाइन का काम करेगा। और मैंने आपको बताया है ट्रांसवर्सल लाइन और पैरेलल लाइन जब भी उल्टा जेड या सीधा जेड बनाती है तो ये इधर वाला एंगल इक्वल होता है इस वाले एंगल के। जेड वाली फिगर में मैं बता रही हूँ, उल्टा जेड या सीधा जेड। और जब भी लाइंस पैरेलल होती है इन that case ये वाला एंगल इक्वल होता है इस वाले एंगल के। तो यहाँ पे जेड के इधर वाला एंगल टू है और इधर एंगल कौन सा है, इसका नाम हम रख लेते हैं एंगल थ्री। ओके, ये रफ काम मैं इरेज कर देती हूँ। यहाँ मैंने लिखा कि angle two equals to angle three, इसके पीछे का रीज़न देना होगा अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। जेड वाली फिगर सीधी जेड हो या उल्टी जेड हो, उसको मैंने आपको कई बार बताया ना, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल बोलते हैं। तो यहाँ से हम क्या कंक्लूड करेंगे कि angle one equals to angle two equals to angle three. Okay, अभी हम काम करेंगे ट्रायंगल में। ट्रायंगल देखो मैं हाईलाइट कर रही हूँ, ट्रायंगल का नाम क्या है?
A B P, in triangle A B P, A B P triangle में आप क्या देख रहे हो कि ये एंगल 1 इक्वल है एंगल 3 के, तो इसी का हम यूज़ करेंगे। यहाँ पे लिखेंगे angle 1 equals to angle 3, therefore ये हो गया isosceles triangle, it is an isosceles triangle. और एक आइसोसेलेस ट्रायंगल में फिगर में देखिए, देखो एंगल 1 इक्वल है ना एंगल 3 के, एंगल 1 के अपोजिट साइड क्या है बी पी, और एंगल 3 के अपोजिट साइड क्या है A P. Opposite side equal होती है आइसोसेलेस ट्रायंगल में। तो यहाँ पे हम लिखेंगे A B equals to B P. अभी ये फिगर मैं थोड़ी सी क्लीन कर लेती हूँ, देन हम अपना आगे का काम कंटिन्यू करेंगे। अभी हम अपना आगे का काम करते हैं। यहाँ पे लिखा है angle bisector of B also bisect A D. हमें ये प्रूफ करना है जो angle bisector है ना बी का, वो ए डी लाइन पे कहीं पे मिलेगा। लाइक like, अगर मैं angle bisector की ड्रॉ करूँ बी का, ये ए डी लाइन पे जहाँ मिल रहा है इस पॉइंट को हम नाम दे देते हैं पॉइंट क्यू, ठीक है। और ये है angle bisector, तो ये अगर एंगल मैंने लिया 4 ना लेके 5 ले लेती हूँ मैं, ये 5 है तो ये 6 है। अभी हम लिखेंगे, यहाँ पहले एक लाइन ड्रॉ कर लेती हूँ मैं आगे के सॉल्यूशन के लिए। यहाँ पे हम लिखेंगे एंगल 5 इक्वल्स टू एंगल 6, ये हम लोगों को गिवन है। ओके, जैसे लास्ट क्वेश्चन में हमने पैरेलल लाइन का यूज़ किया था, इस क्वेश्चन में भी हम पैरेलल लाइन का यूज़ करेंगे। देखो मैं आपको पता है कि जो ये ए डी लाइन पैरेलल है, मैंने ए से क्यू तक ही लिया है, किसके, बी सी लाइन के। तो ये देखो जेड वाली फिगर बन रही है ना, जेड वाली फिगर बनती है पैरेलल लाइन और ट्रांसवर्सल लाइन के साथ। तो मैम क्या कहती है, जो ये जेड वाली फिगर में ये एंगल है इस वाले एंगल के इक्वल होगा। इस एंगल का नाम देंगे angle 7। Angle 6 equals to angle 7, और इसके पीछे आप रीज़न जरूर दोगे, अल्टरनेट इंटीरियर एंगल्स। ओके, तो therefore we can say that angle 5 equals to angle 6, और एंगल 6 किसके इक्वल है, 7 के। तो एंगल 5 इक्वल हुआ एंगल 7 के। अभी हम फिगर को क्लीन कर लेते हैं, देन हम एक ट्राइंगल में काम करेंगे। ट्राइंगल को मैंने हाईलाइट कर दिया, हम यहाँ लिखेंगे in triangle B A Q, B A Q में आप क्या देख रहे हो कि एंगल 5 इक्वल है एंगल 7 के। यहाँ हमने लिखा कि एंगल 5 इक्वल है एंगल 7 के, तो ये क्या हुआ, एक आइसोसेलेस ट्रायंगल हुआ। Therefore it is an isosceles triangle.
और आइसोस्लीज ट्रायंगल में ये अपोजिट साइड इक्वल होती है, जहाँ ये ट्रायंगल एंगल बने हुए हैं यही वाली साइड इक्वल होगी ना, ये वाली साइड इक्वल होगी इस वाली साइड के। तो अब हम क्या लिखेंगे कि A B equals to A Q. यहाँ पे ना हमने इक्वेशन कहीं पे भी नहीं डाली, इसको इक्वेशन वन डाल लो और इसको इक्वेशन डालो टू। अब हम लिखेंगे फ्रॉम इक्वेशन वन एंड टू, यहाँ हम लिखेंगे from equation one and two, equation one और टू से हमने क्या लिया कि भाई ए बी इक्वल है बी पी के और बी पी इक्वल है ए क्यू के। तो इट मीन्स हमारे पास क्या आ गया है, बी पी इक्वल है ए क्यू के। देखो स्टार्टिंग में ही हमें दे रखा था कि ये एक पैरेललोग्राम है और पैरेललोग्राम में जो ये अपोजिट साइडें होती हैं ये इक्वल होती हैं। तो बी सी इक्वल है ए डी के। जब पी मिड पॉइंट हुआ बी सी का, इन लोगों ने दे रखा है, तो क्यू भी तो मिड पॉइंट हुआ ए डी का, क्योंकि हमने प्रूफ कर दिया कि बी पी की दूरी इक्वल है ए क्यू की दूरी के। Since P is the midpoint of BC, Q is also the midpoint of AD. Therefore, we can say that angle bisector of B also bisect AD. Hence proved.